लाइव नियूज खबर तो पक्की है नमस्कार मर्सनमकों आप देखें लाइव 24 नूज मेरे साथ अभी माले विधायक हैं डॉक्टर संदीप सौरव जी हमसे हम बात करेंगे सिच्चों के लेकर के सप्लेमेंटिल रिजल्ट जो आया है जो 4700 की बात्सीत हो रहे थी लेकि 4700 कर दिया गया है सर अब 2700 निकला गया विधारती करें कि धोका हुआ है धोका हुआ है गलत हुआ है और सरकार ने बिहार विधान सभा के अंदर जो जवाब दिया है मेरे सवाल का और उन्होंने साफ साफ लिखा है कि जो मल्टिपल रिजल्ट दिये गए एक कैंडिडेट का तिन-तिन जगा रिजल्ट दिया गया है तो उससे जो खाली पद होंगे प्लस जो अन एलिजिबल कैंडिडेट होंगे जो जिनका डॉकुमेंट में कमी हो जाएगा उन तमाम पदों पर हम सप्लिमेंटरी देंगे तो अगर आप विधान सभा में ये लिख करके दे रहा है लिखित में है सब तब आपको उसको उसको पालन करना चाहिए लेकिन सिक्षा विभाग और बीपीएसी पता नहीं किस प्रक्रिया से लोग सोचते हैं सिक्षा विभाग ने केवल 4700 रिजल्ट कहा बात अब ये लोग उसमें भी 2700 निकाल रहे हैं तो ये गलत है और कई सार कर दिजिए क्लेम कर दिजिए करके तो कई सारे भीहर्थियों ने क्लेम भी किया तो उनका हम उमीद कर रहेते कि सेकेंड लिस्ट में उनका आ जाता सप्लीमेंटरी में वह भी नहीं आया है तो सरकार को इस पूरे प्रक्रिया को देखना समझना चाहिए और बीपीएसी और और सिक्षावी भाग से बात करके छात्रों के साथ न्याय होना चाहिए यह संभावना है कि जो जो जवाब आप दे रहे हैं उस जवाब का तो पालन करेंगे उस जवाब का भी पालन नहीं हो रहा है तो यह सिक्षावी भाग और बीपीएसी को तुरंत देखना चाहिए सरकार हस्तक शेप कर रहे हैं अब जल से जल्द उनको लाना चाहिए इसमें और कोई वीलम करना कारन बनता नहीं है तो हो सकता है कि आए एक लाश्ट स्वाले सर जबेगुस रह से और इधर सितामडी तरस बहुत सारे बिजारती जबी नवनीक टीचर बने हैं वह रिजाइन मार रहे हैं देखिए अब जो नौकरी जिनको दिया गया है महिलाओं को आपने भेज दिया है 400 किलो मिटर दूर गाउं में कोई वहाँ इंतिजाम नहीं है कोई रहने के लिए डेरा लोगों को नहीं मिल रहा है दिव्यांग कंडिडेट को भेज दिया गए दम दूर के गाउं में और खेत के बीच में मैं कल एक वीडियो देख रहा था एक दिव्यांग टीचर है उनका बहाई कंडे पर बैठा करके उनको खेत से ले जा रहा है इसकूल में पढ़ाने के लिए और वह आदमी रो रहा है तो जो पोस्टिंग दिया गया है उसमें महिलाओं का दिव्यांगों का कम से कम ध्यान रखना चाहिए और उनका जो जीला है जहां उनका घर है जब आपने एड्रेस लिया है सबसे विकल्प लिया है तो आरा के लोग को पुर्निया पुर्निया के लोग को रोतास इस तरह से भेजने का कोई मतलब नहीं है यह सिर्फ सिक्षों का उत्पीनन है और केके पाथक यह जानमुच के क करना चाहिए को कि वो आपसन जब दिये थे तो उनके आपसन का पाराण होना चाहिए और कहीं ने कहीं ये परतारना हो रहा है सिच्छा की साथ दिव्यांग सिच्छो की साथ मैं सम्भू कमार पटना लाइव न्यूज खबर तो पक्की है